प्रेंड्स जैसा कि आपको पता है कि MPTAT 2018 में जो आदिम जाती कल्याण विभागने सिक्षकों की भर्ती के लिए परिक्षा ली थी और अभी हाली में उनके जो पोर्टल है MPOnline पोर्टल तो उसमें से उन्होंने अपने Morat List और Wighting लिस्ट चाहिए वह हुगा दोनों पेज़ पर से घटा area के जो जो पेस था उस पर से भी यह अटमेटिकली हटती थी और एक समय के बाद हट जाती थी और कुछ दिनों के बाद फिर से वो अपलोड हो जाती थी तो ये एक नॉर्मल प्रोसेस है ठीक इसी तरह से ट्राइवल विभाग में भी यह हुआ अभी कुछ दिन पहले ये मेरेट लेस्ट और वेटिंग लेस्ट हट गई थी और आज ये दोबारा से उस पर अपलोड हो गई है जैसे अगर हम जाएंगे ट्राइवल विभाग के पेज पर क्लिक करके अगर उच्छ माद्मिक सिक्षक को के पेज पर जाएं तो यह है उच्छ माद्मिक शिक्षक पेच और इसमें यह देखिए दिशा निर्देशिका के नीचे प्राबधिक चैन सूची और प्राबधिक प्रतीक्षा सूची यह दोनों आज दिखाई देने लगी है ठीक इसी तरहे अगर माद्मिक शिक्षक का देखें इसमें भी देखिए यहाँ भी सबसे नीचे प्राबधिक चैन सूची और प्राबधिक प्रतीक्षा सूची यह आज दो बारा से दिखाई देने लगी है तो ऐसा हो सकता है कि यह हर महीने अगले महीने भी ऐसा ही हो जाए लेकिन इसमें घबराने जैसी कोई बात नहीं है उसमें हो सकता है कि एक फिक्स एक टाइमिंग हो कि अगर लिस्ट डाली है तो वो उस टाइमिंग तक ही रहेगी निच्चित समय तक उसके बाद वो हड़ जाती है डिसपियर हो जाती है और फिर बिभाग MP Online वालों को दोबारा से उसे अपलोट करना पड़ सकता हो कुछ ऐ ऐसा ही रहा होगा तो डरने वाली कोई बात नहीं है आप देखते हैं कि जून के दूसरे सप्ता से डॉक्यमेंट वेरिफिकेशन का जो कहा जा रहा है तो उसके बारे में और जानकारी कब तक हमें मिलती है बहुत उम्मीद है कि इस महीने की अंत तक या अगले महीने की अगली किसी अपडेट के साथ टेक के और थे